नमस्कार, जुड़ चुके हैं The Earth News के साथ और मैं आपके साथ रोमी केरनी और मॉर्निंग अपडेट लेकर हाजिर हूं। इस मॉर्निंग अपडेट में हम आपको खबर देते हैं कि किस तरीके से अगर हम Jammu Kashmir एडमिनिस्ट्रेशन की बात करें वो काम कर रहा है और किन किन मुद्दों पर लगातार काम हो रहा है। और अगर आज की खबर की बात करें तो ये खबर जो है एक अच्छी खबर है Jammu Kashmir के लिए, क्योंकि आ, बात की जाए तो ये साफ तौर पर निर्देश दिए गए हैं कि जितने भी अटके हुए प्रोजेक्ट्स हैं उन्हें जल्द से जल्द कंप्लीट करने की बात की गई है। क्योंकि मुख्य सचिव अगर बात करें डॉक्टर अरुण कुमार मेहता की, तो उन्होंने प्रदेश के सभी ज़िलों के जितने भी DCs हैं यानी कि डिप्टी कमिश्नर्स हैं, उन्हें अपने जितने भी ज़िले हैं उनके विकास कार्यों में तेज़ी लाने की बात की है और उनके जो प्रोजेक्ट्स हैं उन्हें टाइम पर जो है कंप्लीट करने की भी बात की गई है। मुख्य सचिवालय की अगर बात करें तो एक उच्च स्तरीय बैठक का वहां पर आयोजन हुआ था, जिसमें मुख्य सचिव ने साफ तौर पर डिप्टी कमिश्नर्स को ये ऑर्डर दिया है और साथ ही साथ ये सुनिश्चित करने के लिए कहा है कि जिलों में जितने भी विकास कार्य हो रहे हैं उनमें किसी भी तरीके की कोई कमी जो है वो नज़र नहीं आनी चाहिए, चाहे वो निर्माण कार्य में जुटने वाली सामग्री ही क्यों ना हो, उसमें भी किसी तरीके की कोई कमी जो है नहीं आनी चाहिए। साथ ही साथ अगर बात करें विकास कार्यों के साथ साथ और या पूरे ऑफिस वर्क के साथ साथ जो है ध्यान रखा गया है कि जिला विकास योजना जो इस समय चल रही है उस पर खासा ध्यान दिया जा सके, उस पर विचार विमर्श जो है वो भी वहां पर किया गया है। और साथ ही साथ इसमें अगर बात करें इस पूरी मीटिंग में तो अलग अलग डिपार्टमेंट्स के जो प्रशासनिक सचिव हैं उनके साथ डिविजनल कमिश्नर भी वहां पर मौजूद थी, DCs वहां पर मौजूद थे और विभागों के यानी कि अलग अलग डिपार्टमेंट्स के जो हेड हैं वो भी वहां पर मौजूद थे। और उनकी आ, साफ तौर पर उन्हें ये निर्देश हैं कि अपने अपने जिलों में चल रहे सभी विकास कार्यों को एक टाइमलाइन के दौरान जो है, एक टाइम लिमिट के दौरान जो है कंप्लीट करने की बात की गई है। इस मीटिंग के दौरान जो है, क्योंकि दीपावली का पर्व है, कल दीपावली का पर्व जो है बड़ी धूमधाम से मनाया जाएगा और जिस तरीके से बात करें दीपावली के पर्व पर जो है आतिशबाजी भी देखने को मिलती है, पटाखे जो है चलाए जाते हैं और उसी को लेकर जो है खास तौर पर ध्यान ये भी रखने को कहा गया है सभी DCs को कि पटाखों की जो बिक्री होने वाली है वो जितने भी उच्चतम न्यायालय के दिए गई जो लाइन गाइडलाइंस हैं उसके हिसाब से हो, क्योंकि इस बार जिस तरीके से हम बात करें Jammu Kashmir के अंदर तो खासी बात ये देखने को मिलेगी कि इस बार जो है टाइमिंग दो घंटे का यानी कि रात आठ से लेकर दस बजे तक ही आप पटाखे चला पाएंगे। और इसके साथ साथ जो है ग्रीन क्रैकर्स पर जो है खासा ध्यान देने की बात की गई है। ग्रीन क्रैकर्स ही जो है अवेलेबल रहेंगे। जो पटाखों के स्टॉल्स लगाए गए हैं अलग अलग जगहों पर, वहां पर सिर्फ ग्रीन क्रैकर्स ही जो हैं वो बेचे जाएंगे या और जो उसकी बिक्री है वो की जाएगी। इसके साथ साथ कोविड पर भी बात हुई है। कोविड क्योंकि अगर बात करें तो कोविड का कहर अभी थमा नहीं है। कोविड हर साल देख लगातार पिछले दो सालों से देखने को मिल रहा है कि त्योहारों के समय में जैसे ही भारी रश दिखता है, लोग जब कोविड के जितने भी अप्रोप्रिएट बिहेवियर है उसका पालन नहीं करते, तो उसके बाद कोविड में जो एक लगातार बढ़ोतरी देखने को मिलती है, तो उस पर भी खासा ख्याल जो है सभी DCs को रखने के लिए कहा गया है कि वो मार्केट्स पर प्रॉपर चेक रखें, वहां पर खासा ध्यान रखें कि किस तरीके से कोविड की जो गाइडलाइंस है उनका पालन किया जा रहा है या नहीं। इसके साथ साथ बात की जाए, इसमें यह भी बात की गई क्योंकि पिछले दिनों जो भारी बारिश और बर्फबारी हुई है उसकी वजह से काफी नुकसान हुआ है और इसे आपदा घोषित किया गया था, तो उसको रिलीफ, जिन लोगों को नुकसान हुआ है उन्हें किस तरीके से रिलीफ पहुंचाना है उस पर भी बात हुई है कि कैसे लोगों को जो है जल्द से जल्द रिलीफ पहुंचाया जा सके। तो लगातार जिस तरीके से अगर बात करें तो एडमिनिस्ट्रेशन कई अहम आ, काम करती हुई नजर आ रही है। और अगर बात करें तो अब उम्मीद है कि जितने भी अटके हुए प्रोजेक्ट्स हैं, जितने भी रुके हुए प्रोजेक्ट्स हैं, जो एक लंबे समय से देखने को मिल रहा था कि प्रोजेक्ट्स कंप्लीट नहीं हो पा रहे थे, जल्द ही वो सभी प्रोजेक्ट्स जो हैं कंप्लीट होंगे, ऐसी उम्मीद जो है वो देखने को मिल रही है। क्योंकि कल जो मीटिंग हुई है प्रशासनिक विभाग की, उसमें साफ तौर पर जो है सभी DCs को ऑर्डर जो है दे दिए गए हैं कि अपने अपने जिलों में बन रहे जितने भी निर्माण कार्य हैं उन्हें एक टाइमलाइन के दौरान जो है कंप्लीट करवा दिया जाए। इस अपडेट में बस इतना ही। जुड़े रहें दिया।